इस लेक्चर में हम Whale shark के बारे में पढ़ेंगे। ये एक फिश है जी जो आपको दिखाई दे रही है इमेज में। इसकी बॉडी पे वाइट डॉट डॉट से बने होते हैं जो दिखाई दे रहे हैं आपको। इसके बारे में पढ़ते हैं। Whale shark is the largest living species of the fish. जो जितनी भी फिश हैं, मछलियां हैं, उनमें सबसे बड़ी ये प्रजाति होती है मछली की। और ये आईयूसीएन की लिस्ट में, जो रेड लिस्ट है उसमें एंडेंजर्ड कैटेगरी में आती है। आईयूसीएन क्या है? International Union for Conservation of Nature. ये वर्ल्ड वाइड क्या है, जो स्पीसीज वगैरह होते हैं उनको कंजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए काम करती है पूरे वर्ल्ड वाइड। और जो हमारा इंडिया का एक्ट है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का, इसमें छः लिस्ट होती हैं, लिस्ट 1 2 3 4 5 6। उनका नाम होता है शेड्यूल 1 2 3 4 5 6। उसके शेड्यूल 1 में है, मतलब इसे हाईएस्ट प्रोटेक्शन मिली हुई है। जो भी शेड्यूल 1 में होता है उसे हाईएस्ट प्रोटेक्शन मिली होती है, मतलब उसकी कंजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट बहुत सारे कदम उठाती है, मेजर्स लेती है। Whale shark की लाइफ स्पेन कितनी होती है, कितने साल तक जीती है जी ये? 130 ईयर्स तक ये जीती है। और एक यूनिक पैटर्न होता है इसकी बॉडी पे कि डॉट्स बने होते हैं इसकी बॉडी पे, जो हमने देखे वाइट डॉट जो बने हुए हैं। ये 10 मीटर तक लंबी हो सकती है जी, जो इसकी लेंथ है 10 मीटर तक हो सकती है। और इसका वे अराउंड 20 टन तक हो सकता है, मतलब इसमें वजन 20 टन, एक टन में 1000 किलोग्राम होता है, तो 20,000 किलोग्राम तक इसका वजन हो सकता है। इसका हैबिटेट कहाँ जी, मतलब निवास कहाँ पे रहती है ये? Whale shark are found in all the tropical oceans. Tropical oceans में मिलती है जी पूरे वर्ल्ड के। ट्रॉपिकल ओशंस का क्या मतलब है, जैसे ये अर्थ है हमारा, ये है 0 डिग्री इक्वेटर, इक्वेटर भूमध्य रेखा जी। और यहाँ पे अगर ये देखें ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में और साढ़े तेईस degree twenty three and half south में, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो लाइन होती है उनके बीच का जो एरिया है ये इसे बोलते हैं हम ट्रॉपिकल एरिया। और इसमें जो ओशन पड़ता है उसे बोलेंगे ट्रॉपिकल ओशन, चाहे वो पैसिफिक ओशन का पार्ट हो, चाहे इंडियन ओशन का, चाहे आपका एटलांटिक ओशन का पार्ट हो, तो उन सब में मिलती है ये। और इंडिया के कोस्ट के अराउंड भी Whale shark पाई जाती है। Whale shark are found along the coast of India. तो इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही।